इंडियन फुटबॉल के चाहने वालों आए हो आप गाइस बहुत अच्छे होंगे डेली के तरह हम आज भी इस फीडियो में इंडियन फुटबॉल रेट न्यू स्कौर करेंगे काफी सारे इंडियन फुटबॉल को लेकर तो गाइस चली शुरूब करते हमारे आज की इस फ को त्री करोड की डील दिये कि वो त्री करोड को त्री करोड में आकाश मिश्रा को साइन करेंगे एंड गाइस जो मुंबई सिटी के लेट बैक है विगनेश दाकृष्ण मूर्ती वो जाएंगे हैदरावज एफसी ने मिन्स एक्सचेंज ऑफर होंगा लेकिन मुंबई सी मिश्रा को डील दे रहे थी कि वो वन यर का कॉंट्रैक्ट साइन करें ऐस लोन डील एंड देन उसके नेक्स्ट यर में मोहन बगान सुपर जैंड आकाश मिश्रा के साथ कंफर्म डील साइन करने वाली थी लेकिन मुंबई सी टी एफसी ने काफी अच्छा कॉंट्रैक्ट दिया है आकाश मिश्रा को 3 करोड के साथ और हो सबसे मेंगे इंडरे नेक्सट और नेक्स न्यूस तो गाईज वह आ रहे है चन्ने एनफशी के तरफ से टी गजो उनके हेट कोस्ट से था Thomas Patrick वो उनका departure होने वाला है Chennai NFC की तरफ से तो guys यह काफी लंबे समय से news चल रही थी कि Thomas Patrick डिपार्ट होने वाला है Chennai NFC की तरफ से and guys जो new head coach होने वाले है उनके बारे में अभी तक कोई news नहीं आ रही है जो Indian Fabrizo Ramano है Marcos उन्होंने काफी suspense बनाया कि कोई तो new अच्छा head coach आने वाला है Chennai NFC की तरफ से and guys अगर आप Chennai NFC की fan हो and आपको जड़ा सा कुछ idea होगा कि को ने वाले होने वाले है Chennai NFC के new head coach क्या वो old head coach है Chennai NFC के और कुछ कोई नया head coach आने वाला है Chennai NFC में यह हमारे comment section में ज़रूर रहेगा moving toward or next news तो guys वो आ रहे है इस बेंग अलेशी के तरफ से तो guys इस बेंग अलेशी ने फाइनली तो guys इस बेंग अलेशी ने अन्दाकुमार शेकर के साथ फाइनली त्री एर के डिल साइन कर लिए यह news भी काफी लंबे समझ से थी लेकिन कोई official announce नहीं आये थी क्योंकि क्योंकि transfer window officially शुरू हने का था and guys अभी इस बेंग अलेशी ने 3 एर की deal साइन के अन्दाकुमार शेकर के साथ अगर guys हम उनके stats देखे तो उन्होंने total 30 अपरेंस में 11 गोल स्कोर किये and 3 assists प्रोवाइड किये तो guys यह भी काफी interesting stats है from अन्दाकुमार FC and guys मैं हैर वीडियो में कहता हूं कि जब से कार्ल स्कॉड्रेट इस बेंगल FC में तब से काफी सारी development हो रही है इस बेंगल FC में and अगर guys आप इस बेंगल FC के fan हो तो आपके क्या opinion है इस न्यूस के बारे में इस यह हमारे comment section में ज़रूर लगा moving road और next news तो guys वो आर यह केरला ब्लास्टर से तो guys जो interesting transfer चल रहा था केरला ब्लास्टर और मोहन बागान के बीच केरला ब्लास्टर से हर्डी पम और मोहन बागान सुपर जाइंट के तरफ से प्रितम कोटाल यह दो प्लेयर एक्चेंज होने वाले थे इस दील में टीम्स का ही काफी फायदा होगा क्योंकि प्लेयर्स यह काफी interesting होगा क्योंकि उनके जो कैप्टन थे वो है एड्रेल नुना एंड जो किरला ब्लास्टर के प्लेयर है हॉर्णी पंप वो जा रहे है मोहन बागान सुपर जाइट में एन गाइस हॉर्णी पंप क्या हमें AFC Asia Cup में दिखेंगी कि नहीं यह काफी interesting news होगी अगर उ फिर से आ रहे है खेला ब्लास्टर की सरफ से अगर देखें तो उन्होंने जो लालिगा है उनके काफी सारे क्लब्स के तरफ से खेल रहा है ग्रनाडा बी एंड गाइस सीविया अटलैटिको जो फोल्ट टार की लीग है लालिगा की उसमें भी उनके खेल रहा है अगर उनके अपेरेंस देखें तो उन्होंने लालिगा में टोटल LJST के दरफ से टोटल 16 अपेरेंस किये and guys उन्होंने कोपा डेलर में total 2 appearance किये तो total उन्होंने season 22-23 में 18 appearance किये तो ये काफी अच्छी news है क्या केरला प्लास्टर्स इस center back को sign कर पाई के नी क्योंकि guys वो already काफी financial problem से गुजर रहे है क्योंकि आल ही में AIFF के disparate committee ने उनकी appeal reject किये और उन पर अभी 4 करोट का fine भी है तो क्या इस financial condition में वो foreign के काफी अच्छे-चे player sign करेंगे की नी and already उन्होंने जो Australia के A league के player है उन्हों भी sign कर रहा है तो guys क्या लगता है आपको क्या केरला प्लास्टर्स इस दिल को crack कर पाई की नी and क्या हमें जो लालिगा के center back defender है क्या वो इंडिया में दिखेंगे यह हमेरे comment section में जरूर बताएगा तो guys यह थी हमारी आज की वीडियो क्या आपको वीडियो पसंदा यह हमारे comment section में जरूर बताएगे